तो नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे होंगे। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं हूँ आपकी हिंदी की अध्यापिका और मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का आईसीटी वर्चुअल क्लासरूम में। और आज हम यहाँ पर एकत्रित हुए हैं पढ़ने के लिए क्लास सिक्स की हिंदी। क्लास सिक्स की हिंदी में जैसे कि आप सभी को पता है, हम पढ़ रहे हैं अपनी हिंदी की पूरक पुस्तिका रामायण की कथा। और रामायण की कथा में हम पहुँच गए हैं सीता की खोज करते हुए लंका में, यानी कि अब हनुमान जी लंका में प्रवेश कर चुके हैं, लंका में पहुँच चुके हैं और आगे उन्होंने क्या कुछ करना है, किस तरह से वो लंका में सीता माता की खोज करते हैं, किस तरह से वो लंका में सीता माता को खोज रहे हैं और क्या, क्योंकि यहाँ पर जब सीता की खोज उन्होंने शुरू की तो कई बार उनको रात में ये सब काम करना पड़ा, क्योंकि दिन के समय उन्हें राक्षस देख सकते थे। और जब उन्होंने सीता से मिले, उनसे आशीर्वाद लिया, तो अब उनका मन हो रहा है कि वो रावण से मिले और इस कारण उन्होंने लंका में पूरा उत्पात मचा दिया है, लंका को पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया है और उनको रावण के सामने पेश कर दिया गया है और रावण उन्हें मृत्यु दंड देने की बात कर रहा है। तो क्या कुछ होता है हमारे आज के सेशन में? क्या रावण हनुमान जी को मृत्यु दंड दे पाते हैं? क्या हनुमान जी राम जी के पास संदेश लेकर जा पाते हैं? वो हम अपने आज के सेशन में पढ़ेंगे। तो चलते हैं स्मार्ट बोर्ड की तरफ, शुरू करते हैं अपने आज का सेशन। सभी बच्चे ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। तो जैसे कि हमने यहाँ पर बताया कि जब हनुमान जी ने क्रोध में आ, क्रोध में आकर आ, मतलब रावण ने क्रोध में आकर हनुमान जी से कहा, हनुमान जी को मारने के लिए कहा कि तुम्हें यहाँ पर किसने भेजा है, तुम कौन हो, तुम्हारे मन में भय नहीं है, यानी कि तुम्हें तुम्हारे मन में मेरा भय नहीं है, मुझे मुझसे डर नहीं लगता तुम्हें। तो उन्होंने कहा मैं राम का दास हूँ, मेरा नाम हनुमान है, यानी कि मैं राम का दास हूँ और मेरा नाम हनुमान है और आप श्री रामचंद्र जी की पत्नी सीता को हर लेकर हर कर लाए हैं, अपहरण करके लाए हैं, मैं उन्हीं की खोज में यहाँ आया हूँ और उनसे मिलने मिल चुका हूँ और अब उसके बाद मैं आपके दर्शन करना चाहता था, आपसे मिलना चाहता था, तो इसीलिए मुझे ये उत्पात करना पड़ा, वरना क्योंकि मुझे ऐसे तो मुझे आपसे कोई भी नहीं मिलने देता, तो मुझे इसीलिए ये सारा उत्पात करना पड़ा। और इसमें मेरा कोई भी अपराध नहीं है, मेरा कोई भी आ, मैंने कोई भी बहुत बड़ा पाप नहीं किया है इस बात को करके। और उन्होंने कहा दंड के भागी तो ये राक्षस हैं जो मुझे रोक रहे हैं। तो जब इस तरह की बातें यहाँ पर हुई कि विभीषण ने उनको मारने से रोक दिया हनुमान को, उन्होंने कहा कि आप नीतिवान राजा हैं और आप किसी भी दूत का वध नहीं कर सकते, किसी भी दूत को नहीं मार सकते। तो इतने में हनुमान ने रावण को पुनः प्रणाम किया, यानी कि जब इस तरह की बातें हुई तो यहाँ पर हनुमान ने रावण को फिर से प्रणाम किया। रावण को प्रणाम करके कहा कि मेरा एक निवेदन है, आप सीता को सम्मान सहित लौटा दें, इसी में आपका कुशल है। धनुर्धर राम आपसे युद्ध नहीं जीत सकते। अब रावण ने जब हनुमान की पूंछ में आग लगाने की आज्ञा दे दी, क्योंकि विभीषण ने कहा था कि आप दूत का वध नहीं कर सकते, आप डायरेक्टली उसको मृत्यु दंड नहीं दे सकते। तो हनुमान, रावण ने एक नई चाल चली, उस, उसने हनुमान जी की पूंछ में आग लगवा दी और राक्षसों ने आग लगा भी दी और अब उस जलती हुई पूंछ के साथ उन्हें नगर में घुमाया गया, नगर में घुमाया गया उन्हें जलती हुई पूंछ के साथ। अब जो ये सारे राक्षस थे ये ठिठोली कर रहे थे, यानी कि ये राक्षस हँसी मजाक कर रहे थे, बहुत ज़्यादा मजाक उड़ा रहे थे हनुमान जी का, बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे, हंस हंस के जा रहे थे। तो उन्होंने क्या किया, इसी बीच हनुमान जी ने इनके बंधन तोड़ दिए, यानी कि हनुमान जी को बांध कर ये लेकर जा रहे थे। तो हनुमान जी ने इनसे अपने आप को छुड़ाया, बंधन तोड़ दिए और एक भवन पर चढ़कर उसमें आग लगा दी। तो और जब वो उनके उनसे हाथ छुड़ाकर जब वो भागे तो वो एक भवन के ऊपर गए, यानी कि एक बहुत बड़ी जो बिल्डिंग थी उसके ऊपर वो गए और वहाँ पर उनकी पूंछ के कारण आग लग गई, क्योंकि ये पूरी लंका जो थी ये सोने की थी, तो वहाँ पर उनकी पूंछ के कारण वहाँ पर आग लग गई। और कूद, और फिर उन्होंने क्या किया, वहाँ से कूद कर वे दूसरी अटारी पर चढ़ गए, यानी कि दूसरे महल की जो अटारी थी उसमें चढ़ गए। और उसके बाद इस तरह से, यानी कि एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद वो सारे भवनों पर कूदते रहे और उन्होंने पूरे सभी जितने भवन थे, सभी जितने महल थे, सब में आग लगा दी और सारी लंका धू धू कर जलने लगी। जो सारी लंका थी वो बहुत तेज़ी से जलने लगी, बहुत तेज़ी से आग फैल गई पूरी लंका में, क्योंकि लंका सोने की थी। तो अब राक्षस विलाप करने लगे। ये सारी चीज़ें देखकर राक्षस डर गए, बहुत ज़्यादा डर गए और अब वो विलाप करने लगे, रोने लगे।
अचानक हनुमान को सीता की चिंता हुई, क्योंकि हनुमान जी ने देखा कि मैंने तो सारी लंका में आग लगा दी है, सारी लंका जलने लगी है, सारे महल जलने लगे हैं। तो अब उन्हें सीता की चिंता हुई। उन्होंने कहा कि कहीं सीता माता को कोई नुकसान ना हो जाए तो वो अशोक वाटिका की ओर भागे, यानी कि जहाँ पर सीता माता को रखा गया था वहाँ पर वो भागे। उन्हें ये डर था कि जो ये आग है, क्योंकि भले ही वो आग उन्होंने महलों में लगाई थी, भले ही वो आग उन्होंने अटारियों पर लगाई थी, लेकिन उन्हें ये डर था कि ये आग कहीं वाटिका तक न पहुँच जाए, यानी कि सीता तक न पहुँच जाए। अब जब उन्होंने अशोक वाटिका की ओर वो भागे और उन्होंने देखा कि सीता सकुशल थी, यानी कि ठीक थी, बिल्कुल ठीक थी और पेड़ के नीचे बैठी हुई थी, आग से अप्रभावित थी, यानी कि आग से उनको कुछ भी प्रभाव नहीं हुआ था, आग से वो अप्रभावित थी। हनुमान जी ने उन्हें प्रणाम किया। अब हनुमान जी ने उन्हें प्रणाम किया, उनसे आशीर्वाद मांगा और पुनः उत्तर दिशा की ओर चल दिए राम के पास, यानी कि राम को सीता का संदेश देने के लिए वे पुनः उत्तर दिशा की ओर चल पड़े। अब दूसरे तट पर, यानी कि समुद्र का जो दूसरा तट था, जहाँ से हनुमान जी उड़कर आए थे, जहाँ से हनुमान जी आए थे, वहाँ उस तट पर सभी हनुमान जी की प्रतीक्षा कर रहे थे, हनुमान जी का इंतजार कर रहे थे। कौन-कौन थे? अंगद थे, जामवंत थे और अन्य वानर थे। जितने भी वानर थे वो सब हनुमान जी का इंतजार वहाँ पर कर रहे थे। आते ही उन्होंने सबने हनुमान जी को घेर लिया और हनुमान जी ने संक्षेप में लंका का हाल सुनाया। संक्षेप यानी कि बहुत कम शब्दों में पूरी तरह से लंका कैसी है, क्या है, कम शब्दों में पूरा हाल लंका का बता दिया और सीता से भेंट का क्रम भी बताया और किस तरह से उनकी सीता से भेंट हुई ये वर्णन भी उन्होंने कहा। और उन्होंने ये भी कहा कि मैंने देखा, आ, मैंने उन्हें देखा, बात की और यह समाचार शीघ्र हमें राम तक पहुंचाना चाहिए, अधिक समय नहीं है। वानर किलकारियाँ भरने लगे। वानर बहुत ज़्यादा खुश हो गए, वानर बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न हो गए और मतलब क्योंकि सीता माता का पता चल गया था और हनुमान जी ने तो कहा कि मैंने उन्हें देखा, मैंने उन्हें प्रणाम किया, उनसे बात की, तो इतनी बातें बहुत थी क्योंकि जो पिछले एक साल से हनुमान जी और पूरी जो सेना है, रामचंद्र जी है, सीता माता का की खोज कर रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी बात थी कि यहाँ पर सीता को इस तरह से सीता का सुरक्षित इस तरह से मिल जाना। तो प्रसन्नता में वानरों का उत्पात बढ़ गया, उनकी प्रसन्नता इतनी बढ़ने लग, बढ़ गई कि उनका उत्पात बढ़ गया। देखिए जब जो वानर होते हैं वो खुश होते हैं तो कैसे करते हैं? एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर, एक डाली से दूसरी डाली पर उछल कूद करते हैं, किलकारियाँ मारते हैं, चिल्लाते हैं। अब उन्होंने वन के मार्ग के कुछ फल खाए, कुछ तोड़कर फेंक दिए, दौड़ते हुए चले और किष्किंधा पर्वत पहुँच गए राम के पास। वानरों को साथ लेकर सुग्रीव भी वहाँ पहुँच गए और हनुमान ने राम को सीता द्वारा आभूषण दिया। राम की आँखों में आँसू आ गए। उन्होंने हनुमान से कई प्रश्न किए, क्योंकि देखिए ऐसे तो नहीं पता चल सकता था कि सच में सीता मिल गई है। तो सीता ने जो आभूषण दिए थे, क्योंकि राम ने भी सीता के लिए अपनी अंगूठी भेजी थी ताकि राम सीता पहचान जाए कि हाँ ये सच में हनुमान जी जो हैं वो रामचंद्र जी के ही दूत हैं, रामचंद्र जी के ही दास हैं। तो यहाँ पर अब जो सीता के द्वारा आभूषण दिया गया था हनुमान जी को, वो राम की आँखों, उसको देखकर राम की आँखों में आँसू आ गए और उन्होंने प्रश्न, हनुमान से कई प्रश्न किए, बहुत सारे प्रश्न किए, जैसे कि वे कैसी हैं, कैसे रहती हैं, उन्होंने कोई संदेश दिया है क्या। हनुमान ने पूरी बात विस्तार से कही। उन्होंने बताया कि कैसे उन्होंने उनसे भेंट की और वे व्याकुल हैं, चिंतित हैं और हर समय राक्षसों से घिरी रहती हैं, आपकी प्रतीक्षा कर रही हैं। उन्होंने उन्होंने कहा कि राम अगर दो माह में यहाँ नहीं आए, क्योंकि अब रावण राक्षस ने सीता माता को केवल एक वर्ष का समय दिया था, जिसमें से लगभग दस वर्ष दस महीने जो है पूरे हो गए थे, केवल दो महीने का समय उनके पास था राम से, रावण से सीता को वापस लाने का। तो उन्होंने कहा कि अगर यहाँ दस महीने में राम जी नहीं पहुँचे और मुझे नहीं लेकर गए तो दस दो महीने बाद रावण मुझे मार डालेगा। राम शोक में डूब गए, भाव विहल होकर उन्होंने हनुमान को गले लगा लिया और अब वो अपने आँसू नहीं रोक पा रहे थे। लक्ष्य स्पष्ट था, क्या था? लंका पर आक्रमण। अब एक ही लक्ष्य था उनका कि लंका पर आक्रमण किया जाए। समय कम था। सुग्रीव ने युद्ध की तैयारियाँ तत्काल प्रारंभ करने का निर्देश दिया। वानर सेना इसके लिए पहले से तैयार थी और साथ ही उत्साहित भी थी। इस बार उन्हें अलग-अलग टोलियों में बांटने की आवश्यकता नहीं थी, अलग-अलग दिशाओं में नहीं जाना था। सबका लक्ष्य एक था, सबकी दिशा एक थी, वो थी दक्षिण। यानी कि अब क्योंकि उस समय खोज के लिए जा रहे थे, पता लगा रहे थे कि कौन सी दिशा में हो सकती है सीता, तो चारों दिशाओं में वानर सेना को भेजा गया था। लेकिन अभी अभी जब हमारा लक्ष्य क्लियर हो चुका था, हमें पता था कि एक ही लक्ष्य है, रावण की लंका जो कि दक्षिण दिशा में स्थित है, तो वहाँ की तरफ सब आगे को बढ़ने लगे और सभी युद्ध की योजना पर विचार करने लगे। योग्यता और उपयोगिता के आधार पर सबको अपनी अपनी भूमिकाएँ दी गई। यानी कि जिस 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 तरह की ताकत उनके उन लोगों के अंदर थी, जिस जिस तरह की योग्यता उन लोगों के अंदर थी, उसी उसी तरह के उनको अलग अलग उनको भूमिकाएँ दी गई अलग अलग उनको काम दिए गए। हनुमान, अंगद, जामवंत, नल और नील को आगे रखा गया। तो जो मेन मेन जो लोग थे वानर सेना के, जिनके पास शक्तियाँ थी, जिनके पास अस्त्र शस्त्र चलाने का एक तरह से शिक्षा थी और जिनके पास बहुत सारी तरकीबें थी कि वो अलग अलग तरकीबों से इस युद्ध को जीतने में सफल हो सकते हैं। तो उनको आगे रखा गया, जैसे हनुमान, अंगद, जामवंत, नल और नील। अब ये चीज़ें तो क्लियर हो गई कि कौन क्या काम करेगा, कैसे लंका पर आक्रमण किया जाएगा, कैसे वहाँ जाना है। लेकिन सबसे बड़ी समस्या फिर से एक आ गई और सबकी चर्चा का विषय था वो समुद्र। समुद्र ही सबसे बड़ा चर्चा का विषय था कि उसको पार कैसे करेंगे, क्योंकि सेना का जो हर वानर था वो हनुमान नहीं था, वो एक सामान्य वानर था। क्योंकि हनुमान जी को ऋषियों के द्वारा जितने भी देवता हैं, हनु, सभी देवताओं ने हनुमान जी को अपनी अपनी शक्तियों का दान दिया था, अपनी अपनी शक्तियों को वरदान के रूप में दिया था। तो हनुमान जी के अंदर इतनी सारी शक्तियाँ थी, लेकिन जो बाकी के वानर थे वो सामान्य रूप से जो वानर वानर होते हैं केवल वही वानर थे। अब एक चुनौती थी और देर रात तक यही चर्चा का विषय बनी रही। अब ये चुनौती जो है बहुत बड़ी थी। देखिए, भले ही आ, सारी शक्तियाँ हमारे पास हो गई हैं, सेना का इंतजाम हमने कर लिया है, लेकिन वहाँ जाया कैसे जाएगा, कैसे वहाँ पर जाया जाएगा, ये बात सबसे आ, सबसे बड़ी थी, ये बात सबसे बड़ी दिक्कत की थी। तो उसके बाद ये परेशानी वहाँ पर आई और यही बात चर्चा का विषय बनी रही रात्रि तक, अंत तक यही बात जो है चर्चा का विषय वहाँ पर बनी रही। तो इस तरह से जो ये बात थी ये चर्चा का विषय बनी और यहाँ पर सभी लोग इस बात से परेशान थे, सभी लोग इस बात से दुखी थे कि कैसे होगा, क्या होगा। अब लंका कूच की तैयारियाँ चलने लगी। तो लंका पर विजय, ये हमारा नेक्स्ट पार्ट है अपनी इस राम कथा का।
कि हनुमान जी ने सारी बातें राम जी को बता दी हैं, सीता का हाल राम को बता दिया है। अब लक्ष्य क्लियर हो चुका है क्योंकि सभी को पता है कि सीता वहाँ पर ही है, तो कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं और देखने की ज़रूरत नहीं है। लक्ष्य क्लियर है, लक्ष्य क्लियर है कि लंका पर आक्रमण करना है, सीता को वापस लेकर आना है। तो लंका कूच की तैयारियाँ होने लगी, अब लंका पर विजय पाने की तैयारियाँ होने लगी। तो ये तैयारियाँ रात भर चलती रही, सभी तत्पर थे, सभी उद्धत थे। सुबह कूच से पहले, जब लंका कूच करना था उससे पहले वानरों, सुग्रीव ने वानरों को संबोधित किया। सुग्रीव जो थे उन्होंने वानरों को संबोधित किया, यानी कि पूरी सेना को एकत्रित किया गया। और उसके बाद जो सुग्रीव थे उन्होंने यहाँ पर वानरों को लेकर आए और उन्हें वानरों को बता, बताया कि क्या-क्या करना है, कैसे कैसे करना है। तो सारी जो सारी वानर सेना एकत्रित हुई और युद्ध के बारे में सुनने के लिए उन्होंने कहा कि युद्ध भयानक होगा, ये युद्ध जो है भयानक होगा क्योंकि ये राक्षसों के साथ युद्ध हो रहा है, तो ये युद्ध बहुत ज़्यादा भयानक होगा। और उन्होंने कहा कि जो ये इस युद्ध में केवल वही सैनिक जाएँगे जो शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ हों। दोनों रूप से स्वस्थ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो दुर्बल है वो यहीं रुक जाए। तो इस तरह से वानर सेना को युद्ध के नियम भी बताए गए, रक्षा और आक्रमण के तरीके भी बताए गए। तो क्योंकि जो यहाँ पर सुग्रीव थे वो किष्किंधा के राजा थे, किष्किंधा पर्वत के राजा थे, तो उन्होंने अपनी पूरी जितनी सेना है, जितनी भी वानर सेना उनके पास है, उन सबको एकत्रित किया और संबोधित किया। यानी कि उन्होंने युद्ध संबंधित जो नियम थे, सबसे पहले उन्होंने सबको युद्ध की सच्चाई बता दी। उन्होंने कहा कि युद्ध बहुत ही ज़्यादा भयानक होने वाला है और इसीलिए इस युद्ध में केवल वही सैनिक जाएगा जो शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ हो। जो दुर्बल है वो यहीं रुक जाए। वानर सेना को सारे युद्ध के नियम उन्होंने बताए कि क्या-क्या इस युद्ध में होने वाला है और आक्रमण के तरीके भी बताए गए कि आक्रमण किस तरह से करना है, और साथ ही साथ रक्षा के तरीके भी बताए कि अगर तुम पर आक्रमण हो जाता है तो तुमने अपनी रक्षा कैसे करनी है। सेना किष्किंधा से दहाड़ती, गरजती, किलकारियां भरती रवाना हुई। राम और लक्ष्मण और सुग्रीव की जयकार से आकाश गूंज उठा। लाखों वानर थे, चारों ओर कोलाहल हो रहा था और वे पेड़ पौधों को रौंदते हुए जा रहे थे। इसका नेतृत्व नल कर रहे थे और इसका नेतृत्व नल कर रहे थे सुग्रीव के सेनापति। जो नल थे वो कौन थे? सुग्रीव के सेनापति थे। अब उनके पीछे जामवंत और हनुमान चल रहे थे और यह सेना की रणनीति का हिस्सा था। यानी कि सबसे आगे जो थे वो नल चल रहे थे। नल वो कौन थे? वो सुग्रीव सेना के सेनापति थे। और जामवंत और हनुमान सेना जो जा रही थी उसके सबसे पीछे चल रहे थे। और यही उनकी सेना की एक रणनीति थी कि कौन कहाँ और कैसे चलेगा। अब दिन रात चलकर सेना ने महेंद्र पर्वत पर डेरा डाला, वही पर्वत जहाँ से हनुमान ने छलांग लगाई थी। अब समुद्र निकट ही था। पर्वत पर सेना का ध्वज लहराया गया, तंबू लगे, पताकाएँ हवा में लहराई गई। यानी कि अब क्योंकि ये बहुत बड़े पर्व की तरह इसे मनाया जा रहा था, क्योंकि Lanka Vijay की तैयारियाँ हो रही थी, लंका पर कूच करने की तैयारियाँ हो रही थी, तो सभी वानर बहुत ही ज्यादा खुश थे, बहुत ही ज्यादा उत्साहित थे। उधर लंका में अब खलबली मची हुई थी, राक्षसों में बेचैनी थी, उनके मन में डर बसा हुआ था राम की शक्ति को लेकर, क्योंकि उनको अब मतलब डर गए थे बहुत ज्यादा कि जिसका दूत पूरी लंका को में आग लगा सकता है तो वो स्वयं कैसा होगा। तो पूरे राक्षसों में अब खलबली बची हुई थी, सारे राक्षस डरे हुए थे, लेकिन उनको अभी ये नहीं पता था कि राम आक्रमण करने वाले हैं। अभी तो वो हनुमान से ही डरे हुए थे कि जिसका दूत इतना बलशाली है वो स्वयं कैसे होगा, वो स्वयं कितना शक्तिशाली होगा। और पूरा नगर इसी चर्चा में चल रहा था, पूरे नगर में यही चर्चा चल रही थी। और लेकिन रावण इस बात से अनभिज्ञ था, यानी कि रावण को इस बात का बिल्कुल भी ज्ञान नहीं था। रावण को बिल्कुल भी इस बात का पता नहीं था कि क्या हो रहा है मेरे महल के बाहर, क्या हो रही है, क्या बातें हो रही हैं, किस तरह की बातें हो रही है। और सबसे बड़ी बात तो ये थी कि उसे कौन बताता, उसे इस तरह की बातें कौन बताता, किसमें इतना साहस था कि वो रावण के पास जाकर कहे कि आप कुछ ना कुछ कीजिए, क्योंकि राम बहुत ज्यादा शक्तिशाली हैं, जिसका दूत इतना शक्तिशाली है तो वो स्वयं कितना शक्तिशाली होगा। तो इस बात को रावण को कहने में का किसी में साहस नहीं था। अब ये सारी चर्चाएँ विभीषण ने सुनी। अब ये चर्चा जो है, जो लंका में चल रही थी, ये चर्चा विभीषण ने सुनी। नगर की जो हताशा थी उससे देखी नहीं गई। ऐसी हताश सेना युद्ध कर सकती है तो उसकी पराजय निश्चित है। उन्होंने, क्योंकि विभीषण जो थे वो रामचंद्र जी के भक्त थे, रामचंद्र जी को वो के से की वो पूजा करते थे। तो देखिए, विभीषण ने जब शहर में होने वाली ये चर्चाएँ सुनी, सारी ये बातें सुनी, तो उनसे अपने शहर की हताशा, यानी कि जहाँ पर अभी तक पता ही नहीं है कि युद्ध होने वाला है या कोई ऐसी परेशानी उनके ऊपर आने वाली है, तब भी वो लोग इतने ज्यादा हताश हैं, इतने ज्यादा निराश हैं। तो अब उन्होंने कहा कि ऐसी हताश सेना अगर हमारे पर आक्रमण हुआ, अगर हमें युद्ध करने की नौबत आ गई, तो हमारी ऐसी हताश सेना जिसका मनोबल, जिसका आत्मबल पहले ही टूट गया हो, वो सेना युद्ध नहीं कर सकती। इसीलिए उन्होंने कहा कि उसकी पराजय निश्चित है, यानी कि आपकी पराजय निश्चित है। और वे रावण के पास गए और उसे बोले, सारी स्थिति समझाने लगे, सही सही स्थिति बताने लगे, राम से युद्ध ना किया जाए। उन्होंने कहा, आप सीता को लौटा दें, इसी में सबका कल्याण है, सीता मिल जाएगी तो वे आक्रमण नहीं करेंगे। तो इस तरह से विभीषण ने अपने भाई रावण को समझाया, रा, रावण से बात की और उन्होंने कहा कि आप सीता को लौटा दीजिए। जब उन्होंने ये पूरी स्थिति देखी शहर की, तो उन्होंने कहा आप सीता को लौटा दीजिए, इसी में हम सब का कल्याण है, सीता मिल जाएगी तो राम हम पर आक्रमण नहीं करेंगे। अब रावण ने विभीषण की बात को भी अनसुना कर दिया और उन्हें अपने कक्ष से निकाल दिया और स्वयं भी क्रोधित होकर वहाँ से चल पड़ा और सभा कक्ष की ओर चला। उसे राम के समुद्र तट पर पहुँचने का समाचार मिल चुका था, क्योंकि यहाँ पर विजय पताकाएँ पहले ही लगा दी जो पताकाएँ थी वो पहले ही सजा दी गई थी और जो ध्वज था वो पहले ही पर्वत पर गाड़ दिया गया था। तो यहाँ पर पता चल गया था कि राम अब आक्रमण करने वाले हैं। सैनिकों ने राम की जो पताकाएँ थी वो दूर से देख ली थी। विभीषण रावण के पीछे चलते रहे और बोलते रहे, सीता आपके गले में बंधा हुआ एक सांप है जो आपको डस लेगा, इसको छोटी बात मत समझिए हे लंकाधीराज, ये संकेत है महाविनाश का। मैं अभी भी कहता हूँ, सीता को लौटा दीजिए, सगरी लंका बच जाएगी। तो फिर से विभीषण ने रावण को समझाने का प्रयत्न किया, रावण को बताने का प्रयत्न किया कि सीता जो है वो आपके गले में बंधा हुआ एक ऐसा सांप है जो आपको डस सकता है किसी भी समय, और ये छोटी मोटी कोई बात नहीं है। हे इसीलिए हे लंकाधिराज, हे राजन, ये संकेत महाविनाश के मुझे लगते हैं। तो अब, अब मैं चाहता हूं कि अब आप सीता को लौटा दीजिए, सीता को अपनी पत्नी बनाने का जो विचार है वो त्याग दीजिए, इसी से हमारी लंका बच पाएगी। तो अब जब रावण को इस तरह से उनका भाई कह रहा है तो रावण बहुत ज्यादा क्रोधित हो गए, बहुत ज्यादा गुस्सा उन्हें आ गया। क्यों उन्हें गुस्सा आया? क्योंकि उसने कहा तुम मेरे भाई नहीं हो, शत्रु हो मेरे, शत्रु के शुभ चिंतक हो, यानी कि तुम आ, मेरे भाई नहीं हो, मेरे शत्रु के शुभ चिंतक हो, यानी कि तुम्हें मेरी चिंता नहीं है, मेरे बारे में कोई बातें तुम तुम नहीं कर रहे हो, केवल और केवल तुम राम का गुणगान कर रहे हो, यानी कि मेरे शत्रु का शुभ चिंता चिंता कर रहे हो। इस बात से रावण का क्रोध भड़क गया, बहुत ज्यादा क्रोध आ गया रावण को, और उसने कहा निकल जाओ यहाँ से, मुझे तुम्हारा साथ नहीं चाहिए। रावण सभागार की ओर मुड़ा, विभीषण पीछे, और तब जाकर फिर दोनों के रास्ते अलग हो गए। विभीषण उसी रात लंका से निकलकर चार सहायकों के साथ साथ उन्होंने राम के पास जाना ही ठीक समझा। समुद्र पार राम के शिविर में अचानक खलबली मच गई। देखिए, क्योंकि विभीषण जो थे वो राक्षस कुल में उन्होंने जरूर जन्म लिया था, लेकिन वो बहुत ही ज्यादा सदाचारी थे, बहुत ही ज्यादा बड़े परोपकारी थे, राम के अनन्य भक्त थे, भगवान की भक्ति करने वाले व्यक्ति थे। तो उन्होंने उसी रात लंका से निकल गए, वहां से निकल गए। उन्होंने कहा कि लंका का तो अब अंत जो है वो निश्चित है, तो वो लंका से निकल गए और समुद्र के पास जो शिविर में वानर थे उनके उनके अंदर बहुत ही ज्यादा खलबली मच गई, क्योंकि विभीषण ने वहां पर प्रवेश किया था। तो एक वानर चिल्लाकर सबको सावधान कर रहा था, एक वानर सबको चिल्ला रहा था, क्योंकि वो पेड़ में बैठा था तो वो सबके लिए चिल्ला रहा था। क्या कह रहा था कि हमारे शिविर में राक्षस आ रहे हैं, क्योंकि जो आपके विभीषण हैं वो भी राक्षस कुल के ही हैं। तो वो सभी को सावधान कर रहा था, कह रहा था कि हमारे शिविर में राक्षस आ रहे हैं। विभीषण कुछ दूर पर ही खड़े थे। वानर वानरों ने उन्हें सुग्रीव के सामने पेश किया। वानर राज, मैं लंका के राव, राजा रावण का छोटा भाई हूँ, मैं राम की शरण में आया हूँ, मुझे उनके पास पहुंचा दीजिए। विभीषण के चेहरे पर डर नहीं था, विश्वास था, शब्दों में षड्यंत्र नहीं था, कातरता थी। तो देखिए यहाँ पर जब विभीषण ने राम के शिविर में प्रवेश किया तो सब इस बात से डर गए कि ये कोई मायावी राक्षस है, जरूर ये कोई बहुत बड़ा मायावी राक्षस है। लेकिन जब उन्होंने अपने जो वचन है वो वानर राज यानी कि सुग्रीव के सामने रखे तो उन्हें पता चला कि ये तो रावण का छोटा भाई है और राम की शरण में आना चाहता है। तब और देखिए, जो व्यक्ति गलत करता है ना, उसके चेहरे पर दिखाई देती हैं वो सारी चीज़ें। अगर कुछ गलत उससे हो गया है, कोई गलती हो गई है, तो वो पहले से डरा सहमा सा लगता है, थोड़ा सा डरा हुआ रहता है, सहमा हुआ रहता है, सकुचाया हुआ रहता है। लेकिन क्योंकि विभीषण ने ऐसी कोई गलती नहीं की थी, वो तो प्रभु के परम भक्त थे और वो अपने कर्तव्यों का पालन पूरी तरह से करते थे। तो यहाँ पर विभीषण के चेहरे पर इस बात को पूछते वक्त विभीषण के पास चेहरे पर कोई भी डर नहीं था और जबकि विश्वास टपक रहा था और उनकी बातों में षड्यंत्र नहीं, कातरता थी। यानी कि ऐसा नहीं लग रहा था कि वो कोई षड्यंत्र रच रहे हैं, उनकी बा, बातों में कातरता थी। अब याचना थी, सुग्रीव को उनकी इस बात पर फिर से भरोसा नहीं हुआ, क्योंकि राक्षस जो है कुछ भी रूप बनाकर आ सकते हैं। तो यही सुग्रीव को उनकी बात पर बिल्कुल यहाँ पर भरोसा नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि मेरा नाम विभीषण है, रावण ने मुझे लंका से निकाल दिया है, मैं उससे सीता को लौटाने की बात कर रहा हूँ और क्रोध व अहंकार में चूर की चूर रावण मुझे सभा में अपमानित कर रहा है। मैं प्राण बचा कर आया हूँ, राम से मिलवा दें, मैं उनसे कुछ कहना चाहता हूँ। तो इस तरह के जो ये वचन थे, ये सारे वचन किसके थे? ये सारे वचन थे जो आपका यहाँ पर विभीषण, रावण के जो छोटे भाई थे विभीषण, वो इस तरह से राम और सुग्रीव के सामने प्रार्थना कर रहे हैं। और वो कहते हैं कि रावण ने मुझे, जब मैंने कहा कि सीता को लौटा दीजिए, तो रावण ने मुझे बहुत ही ज़्यादा अपमानित किया और मुझे मैंने जब उन्हें सीता को लौटाने की बात की तो उन्होंने अहंकार में चूर कर होकर मुझे सभा से निकाल दिया और अपमानित भी किया। और फिर आगे कहते हैं, सुग्रीव राम के पास गए। अब सुग्रीव जो है राम के पास गए, मन में शंका भी थी, अंगद भी उसे संदेह की दृष्टि से देख रहे थे। राम ने ये बात सुनी और कहा, हम विभीषण, हम, हमें विभीषण को स्वीकार करना चाहिए। मैं शरण में आए व्यक्ति को कभी निराश नहीं करता, यह मेरी नीति है। अब विभीषण को आदर के साथ अंदर लाया गया। जब विभीषण को आदर के साथ अंदर लाया गया, जो कुटिया बनी थी, जो तंबू बने थे समुद्र के किनारे, उनमें उनको बुलाया गया। फिर क्या हुआ? विभीषण जब राम के पास पहुँचे, विभीषण जब राम के पास पहुँचे तो राम ने उनका बहुत अच्छे से स्वागत स्वागत सत्कार किया, लंका का समाचार पूछा और जल्दी ही विभीषण राम के विश्वास पात्र बन गए। यानी कि कुछ ही दिनों में राम ने अपना जो पार्टनर, राम ने जो अपने यहाँ पर सेना बनाई हुई थी, उसमें एक ऐसे विश्वास पात्र आदमी उन्हें मिल गया था और लंका, जिससे कि उन्हें लंका की बहुत सारी जानकारियाँ राम को दे दी। रावण और उसके योद्धाओं की शक्ति के बारे में भी बताया और कहा कि रावण पर विजय प्राप्त करने के लिए बल और बुद्धि दोनों की आवश्यकता होती है। तो रावण जो था वो बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली था, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक था। तो उन्होंने कहा कि रावण पर अगर आपको रावण पर विजय पानी है, रावण से अगर आपको विजय पानी है तो आपको बल और बुद्धि दोनों का ही प्रयोग करना पड़ेगा। बल का भी और बुद्धि का भी, दोनों का आपको यहाँ पर प्रयोग करना पड़ेगा। तब विभीषण ने कहा, देखिए विभीषण ने तब क्या कहा कि इस बात की तुम चिंता ना करो, राक्षस मारे जाएँगे, लंका की देखिए फिर उसके बाद राम ने ये जो सारे वचन हैं ये राम ने विभीषण से कहे हैं कि तुम चिंता मत करो, सारे राक्षस मारे जाएँगे, लंका की राजगद्दी भी तुम्हारी होगी और भविष्य भी तुम्हारा होगा। तो इस तरह से राम ने विभीषण को विभीषण को समझाया और अब राम के सामने बहुत बड़ी सेना थी, वो विशाल काय समुद्र, उसे पार कैसे किया जाए। राम ने समुद्र से विनती की तो तीन दिन बैठे रहे कि समुद्र ने रास्ता दे दिया। वह नहीं माना तो राम को क्रोध आ गया। राम का क्रोध देखते हुए समुद्र ने उन्हें सलाह दी, आपकी सेना में नल नील नामक वानर हैं, वह पुल बना सकते हैं, उससे वानर सेना पार उतर जाएगी। तो किसी कारणवश इस समय पर जो यहाँ पर राम को जब क्रोध आया, यानी कि जब तीन, उन्होंने कहा कि तीन दिन तक बैठे रहे और समुद्र रास्ता नहीं दे रहे थे, उन्होंने समुद्र की तीन दिन तक यहाँ पर प्रार्थना की और जब वो नहीं माने, यानी कि कौन? समुद्र। जब समुद्र नहीं माना तो राम को क्रोध आ गया और राम के क्रोध को देखते हुए जब समुद्र को लगा कि राम को क्रोध आ गया है बहुत ज्यादा, तो उन्होंने समुद्र के क्रोध को देखते हुए उन्हें सलाह दी कि आपकी सेना में जो नल नामक जो एक वानर है वह पुल बना सकता है और उससे वानर सेना पार उतर सकती है। अगले दिन नल ने अगले ही दिन काम प्रारंभ कर दिया पुल बनाने का।
वानर, कंकड़, पत्थर, शिलाएँ लाते रहे, नल पुल बनाते रहे। पाँच दिन में पुल बनकर तैयार हो गया, जो समुद्र को दो टुकड़ों में बांटा हुआ था। उसका घमंड चूर करता हुआ सबसे पहले विभीषण से उस पुल को पार कराया गया। सबसे पहले विभीषण से उस पुल को पार कराया गया और उसके पीछे पीछे पूरी वानर सेना गई और सेना का अगला शिविर दूसरे तट पर बना हुआ था, यानी कि एक शिविर जो है इस तट पर बना हुआ था और एक शिविर दूसरे तट पर बना हुआ था, ताकि वहाँ पर भी व्यवस्थाएँ पहले से हो सके, ताकि वानरों को कोई दिक्कत ना हो, कोई परेशानी ना हो। अब असंभव क्रोध से रावण चीख उठा। जब रावण को इस बात का पता चला तो क्रोध के मारे वो चीख उठा। उसने कहा कि यह असंभव है, समुद्र तल पर कोई पुल कैसे बना सकता है। इस बात के विचार से रावण को बहुत विस्मय हुआ। विस्मय का अर्थ होता है आश्चर्य। जब ये बात रावण को पता चली तो उसे बहुत ही ज्यादा आश्चर्य हुआ, लेकिन अब तो उसने जो मन में ठान लिया था वह उससे डिगा नहीं था, उससे थोड़ा सा भी हिला नहीं था। सेनाएँ तैयार की जाए और युद्ध का समय पहुँच गया, यानी कि युद्ध का समय नजदीक आ गया। अब दोनों सेनाएँ समुद्र के एक ही ओर थी, उनका आमना सामना होना शेष था। आक्रमण की तैयारी थी, रणनीति बन चुकी थी। पहले आक्रमण की योजनाओं को अंतिम रूप दे दिया जा रहा था। यानी कि अभी तक जो अ, अ, ये एक युद्ध भयानक होने वाला था, क्योंकि दोनों तरफ समुद्र के छोर थे, तो अब दूसरे छोर पर, यानी कि जो लंका की तरफ जो छोर है वहाँ पर ये युद्ध हो रहा था। और राम ने अपनी सेना को चार भागों में विभक्त कर दिया। फिर से राम ने क्या किया, अपनी सेना को चार भागों में विभक्त कर दिया, बांट दिया। लंका के चार द्वार थे, चौतरफा आक्रमण होना चाहिए, हर टुकड़ी को एक एक द्वार सौंप दिया गया। राम ने पर्वत शिखर पर चढ़कर स्वयं लंका का निरीक्षण किया। लंका के वैभव से वे भी चकित थे। उन्होंने राम को बताया कि सूर्य उदय होते ही राम ने आदेश दिया है कि लंका को चारों ओर से घेर लिया जाए। वानर सेना जय जयकार करती चल पड़ी। तो जब राम ने आदेश दिया, यानी कि राम ने कहा कि जैसे ही सूर्योदय होगा, उस सूर्योदय होते ही लंका को चारों ओर से घेर लेना चाहिए, और वानर सेना इस बात पर जय जयकार करती हुई आगे बढ़ गई।
तो बच्चों, इस तरह से आपने देखा कि कैसे राम ने वानर सेना के साथ मिलकर अब लंका पर विजय प्राप्त करने की तैयारियाँ पूरी कर ली हैं और यहाँ तक कि उन्होंने समुद्र में भी पुल बना लिया है, यानी कि सारी जो वानर सेना है वो लंका पर कूच कर चुकी है। तो Lanka Vijay का जो ये हमारा अध्याय है, इसे हम कंप्लीट करेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। और ये पूरी जो आपकी पूरक पुस्तिका है, इसके सभी अभ्यास, इसके सभी पार्टों से जो अभ्यास प्रश्न अंत में दिए गए हैं, उनको भी हम सॉल्व करेंगे। और आज का सेशन हमारा यहीं पे समाप्त होता है। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।